बीजेपी ने देश भर में 350, 350 सीट जीतने का लक्ष्य रखा है। मेरठ में बीजेपी की बैठक चल रही है और यहां सीएम योगी ने 73 से ज्यादा सीट जीतने का दावा किया है। कल अमित शाह भी यहां पहुंचेंगे।
मिशन 350 प्लस लक्ष्य के साथ बीजेपी 2019 की तैयारियों में कूद गई है। मेरठ में बीजेपी कार्य समिति की बैठक हो रही है और उसी बैठक की ये तस्वीर है।
एक तरीके से मिशन 2019 की शुरुआत है और उसकी बानगी आप यहाँ पर भी देख सकते हैं कि बीजेपी का जो मिशन 2019 का लक्ष्य है 350 प्लस, यानी कि इस बार बीजेपी का लक्ष्य रहेगा 350 से ज़्यादा लोकसभा सीटें जीतना।
बाकायदा जहां मीटिंग हो रही है वहां पीएम मोदी, बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह और गृह मंत्री राजनाथ सिंह के बड़े बड़े कटआउट लगे हैं। बैठक स्थल पर उन योजनाओं की भी तस्वीर लगी है जिसके दम पर 2019 के चुनाव में बीजेपी उतरने वाली है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा लॉन्च की गई जितनी भी तमाम योजनाएं हैं उनका प्रचार प्रसार करना और उसकी बानगी यहाँ पर प्रदेश कार्य समिति की बैठक में भी देखने को मिल सकती है कि सौभाग्य योजना, दूसरी है प्रधानमंत्री जनधन योजना, उसी तरीके से प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, स्वच्छ भारत योजना जो सबसे पहली योजना थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की।
दिल्ली की कुर्सी का रास्ता यूपी से होकर जाता है। यही वजह है कि बीजेपी यूपी में जीत के लिए कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती। 2014 में एनडीए को 80 में से 73 सीटें यूपी में मिली थीं। अमित शाह इस बार 74 का लक्ष्य लेकर चल रहे हैं, लेकिन एसपी बीएसपी कांग्रेस का गठबंधन इनकी राह का रोड़ा है। इस बैठक में इस रोड़े को रास्ते से कैसे हटाकर आगे बढ़ना है, इस पर चर्चा होगी।
आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने जो तय किया है कि 73 प्लस उत्तर प्रदेश से 2019 में होना है, मुझे लगता है 73 प्लस के उस लक्ष्य को प्राप्त करने में हम सब मिलकर के उस लक्ष्य को प्राप्त करने में अपना योगदान देंगे।
पश्चिमी यूपी के सबसे बड़े शहर मेरठ में इस बैठक का आयोजन भी रणनीति के तहत किया गया। 21 साल बाद मेरठ में बीजेपी की ये बैठक हो रही है। 2014 में ये इलाका बीजेपी के लिए काफी उपजाऊ साबित हुआ था, लेकिन कैराना चुनाव में हार के बाद बीजेपी नए सिरे से रणनीति बना रही है। पश्चिमी यूपी में 26 जिले आते हैं और लोकसभा की 27 सीटें हैं। 2014 के चुनाव में बीजेपी ने 27 में से 24 सीटें जीती थीं। बीजेपी अगर पश्चिमी यूपी में जाट वोटों का सामाजिक समीकरण दुरुस्त कर लेती है तो 2019 के चुनाव में उसे काफी फायदा होगा। 2 दिनों तक बीजेपी के राज्य भर के 683 प्रतिनिधि इस बात को लेकर यहां मंथन करेंगे।
2019 के लिए 350 प्लस। आपको बता दें 2014 में 282 सीटें बीजेपी ने अकेले अपने बलबूते जीती थी।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।